हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल logic pathshala में। सो फ्रेंड्स देखिए, आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं जीके और जीएस क्वेश्चंस जो कि आपके एसएससी एग्जाम्स में या फिर अगर आपके रेलवे के एग्जाम्स हुए हैं तो उनमें प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि बार बार एग्जाम में आते हैं। तो इन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और ऐसे ही देखिए और इंपॉर्टेंट वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे, खासकर जो आपके एसएससी एग्जाम्स आने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट उनके लिए जो है वो आपकी वीडियो रहेगी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा, सारे क्वेश्चंस को आप लोग भी अपने हमारे साथ साथ आप लोग अटैम्प्ट करिए। Pdf देखिए आप लोगों को कहाँ मिलेगा, याद रखिएगा Telegram group से। Telegram group का हमारा नाम है logicpathshala16, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करती हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the first Indian to be awarded the Nobel Prize in physics? So बात यहाँ पे करें कि भौतिकी में देखिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन हैं? The right answer is option number D, Chandrasekhara Venkata Raman, यानी शॉर्ट में सीवी रमन इनको कहती हैं। सो ये नोबेल पुरस्कार से यानी फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय हैं। थोड़े से कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स की बात करेंगे। सो सीवी रमन को देखिए अगर बात करें कि फिजिक्स में इन्हें Nobel prize कब दिया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। सो इन्हें Nobel prize कब मिला था? नाइनटीन थर्टी, उन्नीस सौ तीस में इन्हें मिला था। क्यों मिला था? For the discovery of Raman effect. Raman प्रभाव की खोज के लिए जो है उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। रमन इफेक्ट जो है ये रिलेटेड किससे है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट यानी प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित है रमन इफेक्ट। थोड़ा सा Nobel prize की बात करती हैं कि Nobel prize की शुरुआत कब हुई थी। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा 1901 में, 1901 में जो है Nobel prize की शुरुआत हुई थी। स्टार्टिंग में जो है Nobel prize 5 फील्ड में दिया जाता था, जिसमें था फिजिक्स, केमिस्ट्री था, फिजिशियन, फिजियोलॉजी या मेडिसिन कह लीजिए, इसके अलावा पीस हो गया यानी शांति का, और लिटरेचर। तो 5 फील्ड में दिया जाता था। जो इकोनॉमिक्स का क्षेत्र है, देखिए इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र की बात करें तो इसमें नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? सो ईयर याद रखिएगा फ्रेंड्स, 1968 में जो है शुरू हुआ था इकोनॉमिक्स में Nobel prize, और अब अगर करंट की बात करें तो 6 फील्ड में जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। सो ये कुछ बेसिक से पॉइंट्स हैं जिनके बारे में भी हमें याद होना है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dash was the first chief election commissioner of India. India के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सो फर्स्ट देखिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? सुकुमार सेन। तो right answer is option number A.
बात करें कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तो देखिए friends, Sukumar Sen was an Indian civil servant and the first chief information commissioner of India. कब से कब तक रहे थे ये? 21 मार्च 1950 से रहे थे, 19 दिसंबर 1958 तक इनकी सेवा रही थी। ये रहे थे इंडिया के चीफ इलेक्शन कमिश्नर। अच्छा, यहीं पे आप लोगों से एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से यही पूछ लेती हूँ कि करंट में हमारे जो फ्रेंड्स आप लोग बताइएगा कि करंट में हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं ये कौन है, तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The first Commonwealth Games were held in. So पहले जो राष्ट्रमंडल खेल है ये कहाँ पर आयोजित किए गए थे? सो इनका आयोजन किया गया था कब? 1930, 1930 में इनका आयोजन हुआ था। सो फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम अच्छा हुए कहाँ पे थे? 1930 में कहाँ हुए थे? तो ये भी याद रखेंगे, हैमिल्टन कनाडा में जो है इनका आयोजन किया गया था। Next question, to whom did Mahatma Gandhi give the title Deen Bandhu? Mahatma Gandhi ji ने देखिए दीन बंधु की जो उपाधि है, मतलब महात्मा गांधी जी दीन बंधु की उपाधि किसे दी थी? तो ये उपाधि महात्मा गांधी जी ने किसे दी थी? C F Andrews. C F Andrews को जो है महात्मा गांधी जी ने दीन बंधु, दीन बंधु यानी इंग्लिश में भी बोलते हैं इसको friend of the poor. So इनका जो देखिए इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में जो इनका कंट्रीब्यूशन रहा था उसी कंट्रीब्यूशन के लिए उनको ये उपाधि दी गई थी। तो सिंपल सा याद किया कि महात्मा गांधी जी ने दीन बंधु की उपाधि किसे दी थी? सी एफ एंड्रूज को दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है name the first female amputee to climb Mount Everest. Mount Everest पर चढ़ने वाली पहली दिव्यांग महिला का नाम क्या है? सो फर्स्ट फीमेल एम्प्यूटी का नाम क्या है? अरुणिमा सिन्हा, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की। सो, बात करते हैं कि इन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई कब की थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। सो, इन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी 2013 में। ऑल्सो देखिए she is the first female amputee जिन्होंने माउंट विल्सन, विंसन की भी चढ़ाई की थी, जो कि अंटार्कटिका की हाईएस्ट पीक है। तो इस पर क्लाइंब करने वाली भी पहली दिव्यांग महिला कौन है? अरुणिमा सिन्हा। माउंट एवरेस्ट देखिए सबसे ऊंची चोटी है पूरे वर्ल्ड की। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? ये पॉइंट, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं। तो इसको कहते हैं फ्रेंड्स सागर माथा, ठीक है, सागर माथा के नाम से इसको जाना जाता है। Next question, from which Indian state did Warli art originate? So इस तरह से होती है वर्ली आर्ट और इसकी उत्पत्ति जो है किस भारतीय राज्य से हुई है? तो इसकी उत्पत्ति हुई है आपकी कहाँ से? महाराष्ट्र स्टेट से। So Warli painting is a form of tribal art mostly created the tribal people. जो महाराष्ट्र के देखिए नॉर्थ सह्याद्री रेंज जो है वहाँ के जो आदिवासी लोग हैं, स्पेशली वहाँ के आदिवासी लोगों के द्वारा जो वर्ली पेंटिंग है ये बनाई जाती है।
आते हैं अगले क्वेश्चन पे, who among the following was popularly known as frontier Gandhi. निम्नलिखित में से कौन देखिए लोकप्रिय रूप से फ्रंटियर गांधी के नाम से इनको जाना जाता था? फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है किसे? अब्दुल गफ्फार खान को। ठीक है, सिंपल है, वन लाइनर में याद रखेंगे कि फ्रंटियर गांधी के नाम से कौन फेमस है? अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट है, which American president won the Nobel peace prize. किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने नोबेल शांति पुरस्कार जीता? तो किसने जीता है फ्रेंड्स? याद रखेंगे ये जीता है किसने? Barack Obama. So Barack Obama देखिए इन्होंने नोबेल पीस प्राइज़ जीता था कब? 2009 में। और इनको ये क्यों मिला था देखिए, तो उनके जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट्स रहे थे to strengthen international diplomacy and cooperation between people. तो देखिए इंटरनेशनल डिप्लोमेसी का मतलब हो गया अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति और लोगों के बीच सहयोग करने को या सहयोग को और भी मजबूत करने में जो उनके देखिए असाधारण प्रयास रहे, जो भी उनके एफर्ट्स रहे, उसके लिए 2009 में उनको नोबेल पीस प्राइज़ से सम्मानित किया गया था। कौन है? नाम है इनका बराक ओबामा। नेक्स्ट देखिए, which of the following pairs is incorrect with reference to paintings in India. अब हमें बताना है इनमें से देखिए पेयर एक इनकरेक्ट है, बाकी तीन पेयर सही हैं, गलत वाला हमें इसमें पहचानना है। सो पेंटिंग से जो है पेंटिंग एसोसिएटेड है देखिए स्टेट के साथ में। सो सबसे पहले देखिए सौरा पेंटिंग, ये बिल्कुल सही है, उड़ीसा से है। बाघ पेंटिंग की बात करें तो मध्य प्रदेश से है, ये भी सही है। उसके बाद पहाड़ पेंटिंग्स जो हैं इनका संबंध राजस्थान से है, करेक्ट है। गुलर पेंटिंग जो है कर्नाटका से क्या संबंधित है? बिल्कुल नहीं। तो जो हमारा लास्ट वाला पेयर है ना, गुलर पेंटिंग कर्नाटका, ये पेयर हमारा गलत है। तो क्वेश्चन में इनकरेक्ट ही पूछा गया है, इसलिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए गुलर पेंटिंग कर्नाटका से संबंधित नहीं है, तो कौन से स्टेट से ये संबंधित है? तो गुलर पेंटिंग का संबंध है हिमाचल प्रदेश से, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करती हैं, which of the following tribes belongs to Sikkim. यहाँ पे देखिए कुछ जनजाति, कुछ ट्राइब्स के नाम लिखे हैं, उनमें से सिक्किम से संबंधित कौन सी है? तो देखिए सिक्किम से संबंधित है कौन सी? भूटिया। भूटिया ट्राइब्स जो हैं are of the Tibetan region, तिब्बती मूल की हैं और ये माइग्रेट हो गए थे सिक्किम में अराउंड द सिक्सटीन्थ सेंचुरी। सो सोलहवीं सेंचुरी यानी सोलहवीं शताब्दी के आसपास ये सिक्किम में चले गए। अगला है which state of India is given the popular name of India's bread basket. Bharat के किस राज्य को भारत की रोटी की टोकरी का लोकप्रिय नाम दिया गया है?
तो ये निक नेम है, बताना है कि कौन से स्टेट का है। तो ये निक नेम जो है ये है पंजाब राज्य का। सो पंजाब राज्य को देखिए इंडियाज़ ग्रेनरी यानी भारत का अन्न भंडार या फिर भारत की रोटी की टोकरी जो है इसको कहा जाता है, क्योंकि यहाँ की जो लैंड है, यहाँ की जो भूमि है वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि है और जिसमें सिंधु नदी की पांच सहायक नदियाँ बहती हैं। तो काफ़ी देखिए ये उपजाऊ नदी है और ये इस इसलिए इसको कहा जाता है भारत का अन्न भंडार। तो कौन से स्टेट को कहा जाता है? पंजाब स्टेट को। अगला क्वेश्चन देखिए, in which year did Telangana become the twenty ninth state of India? Telangana जो है देखिए कौन से वर्ष में भारत का उनतीसवां राज्य बना? तो तेलंगाना कब बना था उनतीसवां राज्य? सही आंसर है 2014 में। तो तेलंगाना का जो फॉर्मेशन डे होता है देखिए वो होता है सेकेंड ऑफ जून 2014। तेलंगाना अलग हुआ था आंध्र प्रदेश से और बना था भारत का उनतीसवां राज्य। तेलंगाना की बात करते हैं सो कैपिटल क्या है यहाँ की? हैदराबाद यहाँ की कैपिटल है। तेलंगाना में देखिए करंट में जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है रेवंत रेड्डी और गवर्नर है तेलंगाना की तमिलसई सौंदरराजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, as per state census 2011 which of the following is the least populous state of India? तो अगर देखिए लास्ट जनगणना की बात करें 2011 में हुई थी, उसके अकॉर्डिंग भारत का देखिए सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे कम पॉपुलेशन जो है वो कहाँ सी है? सिक्किम राज्य की है। और अगर बात करें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कौन से स्टेट की है, तो ये है उत्तर प्रदेश की। सो दोनों याद रखेंगे, उत्तर प्रदेश में ज़्यादा है और सिक्किम में सबसे कम है। अगला क्वेश्चन है, which of the following monument places pairs is correct. अब देखिए इनमें से चार जो ये पेयर्स बने हैं इनमें से तीन पेयर जो है हमारे गलत हैं और एक ही पेयर इसमें से सही है। तो कौन सा पेयर सही है एक बार देखते हैं। फर्स्ट पेयर इज हवा महल, क्या पंजाब में है? नहीं, ये पेयर गलत है। हवा महल जो है आपका कहाँ पे है? राजस्थान में। विक्टोरिया महल जो है वेस्ट बंगाल में है, बिल्कुल सही, और यही हमारा आंसर है क्योंकि इसमें से एक पेयर सही था जो कि है ऑप्शन नंबर बी। बाकी पेयर्स की बात करते हैं तो नालंदा जो है फ्रेंड्स ये असम में नहीं है, ये है आपका बिहार स्टेट में, और लाल किला जो है ये आप सभी जानते हैं कि कहाँ पे है, दिल्ली में है। तो इसमें से हमारा बी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। विक्टोरिया मेमोरियल एक लार्ज मार्बल की बिल्डिंग है कोलकाता वेस्ट बंगाल में, और इसको बिल्ड किया गया था 1906 और 1921 के बीच इसको बिल्ड किया गया था। ये बनाया गया था क्वीन विक्टोरिया की याद में जो है इसको, ये डेडिकेटेड है इसकी या उनकी याद में जो है इसको बनाया गया था।
अगला क्वेश्चन है देखिए, Meenakshi temple is located in which state. So यहाँ बात करते हैं कि जो मीनाक्षी मंदिर है कौन से राज्य में स्थित है। बहुत ही खूबसूरत मंदिर है और ये आपका है कौन से राज्य में, तमिलनाडु में। मीनाक्षी टेम्पल जो है ये डेडिकेटेड है मीनाक्षी को, जो कि पार्वती जी का ही एक रूप है, एंड हर कंसोर्ट सुंदरेश्वर। सुंदरेश्वर जी कौन है, ये शिव जी का जो है एक रूप है, तो इनको डेडिकेटेड है Meenakshi temple. Next question, which country is called the coffee bowl of the world? किस देश को विश्व का कॉफ़ी बाउल जो है कहा जाता है? सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसे कहा जाता है? ब्राज़ील को कहा जाता है। ब्राज़ील आप देख सकते हैं साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। कैपिटल है यहाँ की ब्रासीलिया और करेंसी है यहाँ की रियल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following statement about Sambhar lake is true. So Sambhar lake के बारे में यहाँ पे कुछ देखिए चार स्टेटमेंट दी गई है, क्वेश्चन में पूछा है इनमें से कौन सी सही है। सो, पहला स्टेटमेंट क्या है, it is the highest lake in India. दूसरा स्टेटमेंट है it was formed due to hyper velocity impact of a comet. Third है it drains into the Arabian Sea और चौथा है it is the largest inland salt lake in India. तो इन चारों में से जो ऑप्शन नंबर डी है देखिए ये हमारा सही है, यही जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है कि जो सांभर लेक है ये इंडिया की लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक है। और सांभर लेक अगर बात करें कौन से राज्य में है तो ये भी याद रखेंगे ये लोकेटेड है राजस्थान में। नेक्स्ट देखिए, Sagarmatha is a Nepali name for. So मैंने आपको पहले भी थोड़ा सा रिवाइज कराया था कि सागर माथा किसका नेपाली नाम है, माउंट एवरेस्ट का। सो माउंट एवरेस्ट जो है इसको नेपाल में किस नाम से जाना जाता है, ये इसको नेपाल में कहते हैं सागर माथा। माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहते हैं, जिसका मतलब होता है goddess of sky. Mount Everest के करंट अगर बात करें हाइट कितनी है, 8,848.86 मीटर। सबसे फर्स्ट अगर बात करें माउंट एवरेस्ट पर किन्होंने चढ़ाई करी थी तो 1953 में एडमंड हिलेरी और तेनजिंग नोर्गे फर्स्ट पर्सन्स थे जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, whose birth anniversary is celebrated as a national sports day every year on 29 August. तो 29 अगस्त को किसकी जयंती पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? तो उस दिन होती है ध्यानचंद जी की जयंती, जिस दिन मनाते हैं national sports day. So major Dhyanchand ji को स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करते हैं इनकी बर्थ एनिवर्सरी पर, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Sattriya is a traditional Hindu classical dance form of which state. तो जो सत्रिया है देखिए ये किस राज्य का पारंपरिक हिंदू शास्त्रीय नृत्य है? तो ये है कौन से राज्य का, असम स्टेट का।
Next question, the book Experiment with Truth is based on whose life? Experiment with Truth जो बुक है ये किसके जीवन पर आधारित है? तो फ्रेंड्स ये जो बुक है देखिए ये आधारित है महात्मा गांधी जी के जीवन पर। अगला है who is the author of the book. Book का नाम क्या है? We are displaced. So we are displaced book के ऑथर कौन है? मलाला यूसुफजई। मलाला यूसुफजई कौन है? तो ये पाकिस्तानी एक्टिविस्ट हैं। फीमेल एजुकेशन के लिए काफ़ी इन्होंने वर्क किया था और ये यंगेस्ट, ये भी याद रखेंगे friends, youngest Nobel prize winner भी हैं। इनको नोबेल प्राइज़ का मिला था at the age of 17। सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? Malala Yousafzai. Next question, Minjar Mela is a popular fair of which of the following states? So बात यहाँ पे करें कि जो मिंजर मेला है वो किस राज्य का एक लोकप्रिय मेला है? तो ये फेमस मेला है हिमाचल प्रदेश का। Next, who among the following is the flute player? बांसुरी वादक इनमें से कौन है? तो देखिए जो इंस्ट्रूमेंट और उनके जो म्यूजिशियंस हैं इनके क्वेश्चन एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाएगा। तो इस पर हमने एक अलग से वीडियो भी प्रोवाइड की है। आप लोग Static gk की प्लेलिस्ट को देखिए, उनमें बहुत सारी वीडियोस हैं जो आपके इन एसएससी जैसे एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट होंगी। सो बांसुरी वादक कौन है इनमें से? The answer is Hariprasad Chaurasia. Next देखिए, Manas National Park a UNESCO World Heritage Site is situated in which in which state of India? So Manas National Park ये कौन से राज्य में लोकेटेड है? तो मानस नेशनल पार्क है आपका असम स्टेट में। असम स्टेट में देखिए अगर हम बात करें और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, एक तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि है फ्रेंड्स काजीरंगा नेशनल पार्क, ये वन हॉर्न राइनोसोर्स के लिए काफ़ी फेमस है। इसके अलावा असम में फ्रेंड्स नामेरी नेशनल पार्क भी है। उसके अलावा याद रखेंगे डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क हो गया, यहाँ पे औरंग नेशनल पार्क है, देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये सभी लोकेटेड है कहाँ पे? असम स्टेट में। Next question, who was the first Indian to receive the Ramon Magsaysay Award for his contribution to community leadership? So अगर बात करें देखिए सामुदायिक नेतृत्व में योगदान के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? सो फर्स्ट इंडियन कौन थे? Acharya Vinoba Bhave. Next, dash is the biography of Sachin Tendulkar. So बात करते हैं सचिन तेंदुलकर जी की जीवनी कौन सी है, तो उनकी बायोग्राफी का नाम क्या है? प्लेइंग इट माई वे। ये जो है बायोग्राफी है किस क्रिकेटर की, इस तरह से भी पूछ सकते हैं, सचिन तेंदुलकर की। Next, who is the writer of Becoming? Becoming एक बुक है देखिए, और इसके राइटर कौन है? तो फेमस ऑथर्स की बुक तो एग्जाम में पूछ ली जाती है, तो बिकमिंग जो बुक है इसकी राइटर है Michelle Obama.
नेक्स्ट है the term dolphin kick is associated with which sport. So term कौन सा है डॉल्फिन किक और ये किस खेल से संबंधित है? तो ये जो टर्म है इसका संबंध है किससे? स्विमिंग से। नेक्स्ट है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो कि वर्ल्ड का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ये कौन से स्टेट में सिचुएटेड है? सो ये भी इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क कौन सा है? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। और ये है आपका कहाँ पे? मणिपुर स्टेट में। और कौन सी लेक पर है ये नेशनल पार्क, ये भी याद रखेंगे, लोकटक लेक पर। Next, name the first ever female prime minister in the world. विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताएं। सो पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है, सो पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर कौन थी? श्री मावो बंदा बंदारकनाइकी। और कौन सी कंट्री की प्राइम मिनिस्टर बनी थी ये भी याद रखना है। सो ये बनी थी फ्रेंड श्रीलंका की प्राइम मिनिस्टर। कब रही थी? 1960 में, 1960 में। नेक्स्ट देखिए, which of the following is called the mother of parliaments. निम्नलिखित में से किसे संसद की जननी कहा जाता है? तो मदर ऑफ पार्लियामेंट किसे कहा जाता है? द ब्रिटिश पार्लियामेंट को। Option D is the right answer. तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे आज के ख़त्म होते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और जितने भी देखिए हमने आज क्वेश्चंस कवर करी हैं ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, यानी आप हम आपको ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराएंगे ताकि आप, क्योंकि ये क्वेश्चंस ना देखो रिपीट होते हैं बार बार, सो आपके क्वेश्चन अच्छे से प्रिपेयर हो जाएंगे तो अगर एग्जाम में आएंगे तो कोई भी क्वेश्चन आपका रहेगा नहीं। सो SSC railway को हम टारगेट लेके चल रही हैं, तो आने वाले एग्जाम्स में जो भी आपके ये भी इन सभी कैटेगरी, इन दोनों कैटेगरी के एग्जाम्स हैं, उनके लिए हम आपको वीडियोस अच्छे से प्रोवाइड करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें और आपको हमारे चैनल की वीडियोस अच्छी लगती हो सो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें देखिए ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपका स्वागत है, चैनल को देखिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्लास में हम लोग आपसे फिर मुलाकात होगी, फिर मिलेंगे ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो से। Thank you so much for watching this video.